गुड इवनिंग दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel AR Kumar पे। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले प्लीज चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों आप सभी को पता होगा कि भारत और maldives के बीच कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है और maldives किसके इशारे पे काम कर रहा है, किसके कहने पे कर रहा है और क्या कर रहा है, आप सभी ने देखा होगा। maldives के राष्ट्रपति moizzu जो कि अभी china दौरे पे हैं और वो वहीं से बोल रहे हैं कि भारत को 15 मार्च तक अपने जो भारतीय सैनिक हैं उनको हटाने होंगे। यानी कि उन्होंने डेट भी फिक्स कर दिया कि 15 मार्च तक भारतीय सैनिक को हटाने होंगे। तो दोस्तों इनके पीछे china का हाथ है, सीधा-सीधा दिख रहा है। और china वो कंट्री है जिस देश के अंदर घुसा है उसको कंगाल करके छोड़ दिया है। आप सभी के सामने एग्जाम्पल बहुत सारे हैं। china का काम ही है कि दूसरे देशों में घुसना, कर्ज देना और उसके बाद उस देश पे कब्जा करना, एक तरह से आर्थिक रूप से कब्जा कर लेना। मतलब जो china बोलेगा वही वो करेगा। दोस्तों भारतीय सैनिक के बारे में आपको एक बार और बताना चाहता हूं कि भारतीय सैनिक वहां पहुंची कैसे। बात है सन 1988 की, 3 नवंबर 1988। वहां पर कुछ श्रीलंका के उग्रवादियों ने, आतंकियों ने maldives के ऊपर हमला कर दिया और उस समय जो तत्कालीन वहां के राष्ट्रपति थे उनको उन्होंने कब्जा करने की कोशिश करी, उनको गिरफ्तार करने की कोशिश करी और maldives के ऊपर उन्होंने अपना पूरा अधिकार जमाने की कोशिश करी थी दोस्तों। यानी कि पूरा तख्ता पलट होने वाला था वहां। एक तरह से देखा जाए तो maldives के लोगों की सरकार नहीं होनी थी, वहां पर आतंकियों की सरकार होने वाली थी। तब तत्कालीन भारतीय प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने ऑपरेशन कैक्टस चलाया और 3 नवंबर 1988 को भारतीय फौज को उन्होंने भेजा maldives के मदद के लिए और भारतीय फौज गए वहां पर, उन्होंने maldives के राष्ट्रपति को छुड़ाया और जितने भी आतंकी थे उनको भारतीय फौजों ने मार गिराया और कईयों को हिरासत में लिया। तब से भारतीय फौज वहां पर है। तो दोस्तों कहने का मतलब यह है कि भारतीय फौज नहीं बचाई होती जाकर maldives के राष्ट्रपति को, तो वहां शासन आज कोई और कर रहा होता।
और maldives का जब भी कोई भी प्रॉब्लम आया है, कुछ भी हुआ है उनके साथ, भारत हमेशा साथ खड़ा रहा है। दोस्तों, भारतीय सेना वहाँ है, वो भारत के फायदे के लिए नहीं है। भारतीय सेना वो वहाँ पर है तो किसके? maldives के लोगों के फायदे के लिए है। क्योंकि maldives में अपना कोई उनका स्ट्रक्चर नहीं है। एक द्वीप से दूसरे द्वीप पे जाना होता है, कोई इमरजेंसी हो गया, मेडिकल कंडीशन हो गया, या किसी और तरीके भी, के भी कोई आपातकालीन स्थिति आ गई, तब भारतीय सेना ही, भारतीय एयरफोर्स ही maldives के लोगों के लिए किसी भी समस्या के निपटने के लिए तैयार होता है। यदि भारतीय हमारे जो फौजी वहां पर हैं, यदि वो ना हो तो maldives का नामो निशान ना हो। maldives की हैसियत क्या है? पाँच लाख, पाँच लाख लोग हैं टोटल वहाँ के पॉपुलेशन है। यार पाँच लाख लोगों को भारत क्या कर रहा है? चाहता तो कब के उस पर शासन कर सकता था भारत, लेकिन भारत का इतिहास है कि आज तक किसी भी देश के ऊपर कब्जा नहीं किया, उसको आजाद ही कराया है। भारत का इतिहास रहा है। अब भारतीय फौज वहां ना जो हैं वो maldives के लोगों के लिए काम कर रहे हैं। भारत ने वहां पर अपना कितना इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट किया है, हेल्थ के ऊपर, एजुकेशन के ऊपर, रोड के ऊपर, डिफरेंट डिफरेंट फील्ड में इन्वेस्ट किया है, और वो सभी maldives के लोगों के लिए किया है। लेकिन maldives सारे चीज भूल गया, सारा एहसान भूल गया। एक समय पीने के लिए पानी नहीं था 2018 में, तब भारतीय प्रधानमंत्री modi जी ने ही पानी भेजा था उनको पीने के लिए। जब सुनामी आया था वहां पर 2004 में, तो भारत भी उस सुनामी का शिकार हुआ था, लेकिन उसके बावजूद भी भारत सरकार ने मदद किया था maldives को। maldives पूरा भारतीय वहां पे एक तरह से उनको चला रहे हैं और अपने फायदे के लिए भारतीय वहां नहीं रुके हैं। भारतीय चलाने का मीन्स ये है कि वहाँ का जो टीचर है भारतीय है, डॉक्टर है भारतीय है, उनको किसी मुसीबत से बचाने के लिए भारतीय फौज है। और भारतीय फौजों की संख्या कितनी है? भारतीय फौजों की संख्या जो वहाँ पे टोटल है सत्तर से अस्सी है। और वही सत्तर अस्सी भारतीय फौज पूरा maldives को अपना सेवा दे रहे हैं, उनको मदद कर रहे हैं। किसी भी मुसीबत में हर तरीके से तैयार है भारतीय सेना सेना जो वहां उनको मदद करने के लिए। लेकिन वही china के इशारे पे आज maldives इतना उछल रहा है। लेकिन maldives बहुत बड़ी गलती कर रहा है, उसको एहसास नहीं है।
बिल्कुल भी एहसास नहीं है कि श्रीलंका का हाल क्या किया maldives ने। इसका पूरा जीता जागता उदाहरण है, सभी लोगों ने देखा कि किस तरीके से वहां पे महंगाई हो चुकी थी, तख्ता पलट हो गया, संसद के ऊपर पूरा पब्लिक ने कब्जा कर लिया था। क्यों कर लिया था? क्योंकि वहां की स्थिति बहुत ही बेकाबू हो चुकी थी china की वजह से। और china को कोई नहीं समझ पाया अभी तक। एक जीता जागता ये पड़ोसी जो कंगाल मुल्क है pakistan, उसका स्थिति देख लो, सारा चीज कर्ज दे देकर खरीद लिया है china, और कुछ, कुछ भी एहसास नहीं है pakistan को। china का ये पॉलिसी रहा है कि छोटे-छोटे देशों को कर्ज देते जाओ, कर्ज देते जाओ, कर्ज देते जाओ और उसको अपने कब्जे में करते जाओ, यानी कि आर्थिक रूप से पूरा शासन china का है हर तरीके से। जब किसी के पास, सपोज करो एक एग्जाम्पल, जब किसी के पास पैसा नहीं होता उस इंसान का क्या हालत होता है सभी को पता है। तो वही हाल होने वाला है china का। china वही हाल करने वाला है maldives का। और china जो है उनका जो ये एक क्या बोलते हैं ट्रेडिशन चल चुका है, सभी देशों में घुसकर इसी तरीके से कंट्रोल करना, कब्जा करना आर्थिक रूप से। खैर, इसमें maldives का तो ये बोला गया है कि आने वाले फ्यूचर में 2050 तक maldives डूब जाएगा, नामो निशान खत्म हो जाएगा, यानी नेचुरल प्राकृतिक रूप से डूब जाएगा समुद्र के अंदर, क्योंकि एक छोटा द्वीप द्वीप है। और जब समुद्र में तबाही आती है तो पता ही है कि उनका कुछ नामो निशान नहीं होता, सब कुछ मिट जाता है। समुद्र के किस गहराई में चले जाता कुछ नहीं पता। लेकिन दोस्तों 2050 का क्या बात कर रहे हो हम, 2035 से 40 तक china का नामो निशान china मिटा देगा। china ही नामो निशान मिटा देगा maldives का। तो दोस्तों कोई बात नहीं, भारतीय को जो हमारे भारतीय फौज है उनको बाहर कर रहे हैं, कोई बात नहीं, हम लोगों को कोई फायदा नहीं उसमें, हम लोगों को क्या मिल रहा है उससे, बल्कि हम तो उनकी सेवा कर रहे थे। कोई बात नहीं, हमारे भारतीय फौज आ जाएंगे। लेकिन maldives सपने में भी नहीं सोचा है कि उसका होने वाला जो फ्यूचर है ना, कितना डार्क है, कितना अंधेरा होने वाला है उसका फ्यूचर। तो दोस्तों बस यही मैं आपको बताना चाह रहा था। तो प्लीज़ video को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए।